कि पंजाब के कोने कोने से आए हुए मेरी सभी माताएं, बेहने, बेटिया, मुझे पता चला है कि आप कई घंटों से सुबह से इंतजार कर रहे हैं आपका बहुत-बहुत शुक्रिया, तहे दिल से शुक्रिया आज आप सब के बीच में आके आपके खिल खिलाते हुए चहरे देखे बहुत अच्छा लग रहा है सबसे पहले किसान आंदोलन की शानदार जीत की आप सब को बढ़ाई वैसे तो सारे देश को बढ़ाई, सारे देश ने हिस्सा लिया लेकिन पंजाब के लोगों ने इसकी अगवाई की थी, पंजाब के लोगों ने इस आंदोलन की लीडर्शिप की थी इसलिए पंजाब के लोगों को बढ़ाई और उससे भी जादा पंजाब की महिलाओं को बढ़ाई जिनों ने इस सांदोलन में कदम से कदम मिला के हिस्सा लिया आज मैं एक बहुत बड़ा एलान करने आया हूँ महिलाओं की सशक्ति करन की महिलाओं को शक्ति देनी चाहिए महिलाओं का सशक्ति करन करना चाहिए इसकी बाते तो बहुत होती हैं बड़ी बाते करते हैं नेता भी करते हैं पड़े लिखे लोग भी करते हैं मैं आप से पूछना चाहता हूँ कहते हैं पैसे में बड़ी ताकत होती है होती है अगर जेब में पैसा हो तो फिर आदमी कुछ भी खरीद सकता है कहीं भी जा सकता है आदमी को आजादी मिल जाती है पैसा बड़ी ताकत देता है तो आज मैं ये एलान करना चाहता हूँ आम आदमी पार्टी की पंजाब में सरकार बनेगी पंजाब की हर महिला को 18 साल से उपर की हर महिला को हर महीने हजार रुपे उसके अकाउंट में हम दलवाया करेंगे सबके अगर एक परिवार में एक बेटी है एक बहु है एक सास है तो तीनों के अकाउंट में हजार हजार रुपे आएंगे जिन माताओं को बुढ़ापा पेंशन मिल रही है उनको बुढ़ापा पेंशन मिलती रहेगी उसके अलावा हजार रुपे मिलने मिला करेंगे आप सोच सकते हो अभी तक मैं समझता हूँ मैंने पिछले कई दिनों से मैं इसके उपर काम कर रहा हूँ ये केवल पंजाब पंजाब नी ये केवल भारत भारत नी ये दुनिया के इतिहास का सबसे बड़ा महीला सशक्तिकरन कारेकरम होने वाला है दुनिया का मुझे ने लगता पूरी दुनिया में आज तक किसी भी सरकार ने पूरी दुनिया में आज तक किसी भी सरकार ने अपनी हर बेटी हर बहन और हर मा के एकाउंट में हर महीने हजार उपर डलवाया हूँ है और आप इसकी कलपना करके देखिए 18 साल की 19 साल की 20 साल की जो हमारी बेटियां है मैं बहुत सारी ऐसी बच्चीयों को जानता हूं जो कॉलिज जाना चाती है पिता जी के पस पैसे नहीं है कॉलिज नहीं जा सकती अब वो कॉलिज जा सकती है जब उनको हजार उपे मिलेंगे वो कॉलिज जा सकती है कई बार किसी बेटी का मन करता है नया सूट खरीद लूँ पिता जी के पास जाके पैसे मांगने पड़ते हैं शरम आती है पिता जी पता नहीं देंगे नहीं देंगे अब उसको पिता जी के पास जाने के जुरूरत ने हैं, वो मारकेट जाके suit खरीद के ला सकती है. कितनी सारी housewife हैं, granny आएं, बच्चे कुछ भी मांगते हैं, पती से पैसे मांगती हैं, पती पैसा देता नहीं हैं. अब उसको पती का मूँ डीकने की जरूरत नहीं है अब वो खुद अपने हजार उपए से अपने बच्चों के लिए छोटी-छोटी चीज़े खरीद सकती है उसका मन करता है मैं नई साड़ी खरीदनू कई साल हो गए पती ने साड़ी नहीं दिलाई अब वो अपने भाई के इस पैसों से नई साड़ी खरीद सकती है माताएं बूडी माताएं कितनी सारी मैं माताओं को जानता हूँ जो बचा बचा के थोड़ा सा दस रुपए इदर से बचा लिए बीस रुपए उदर से बचा लिए बचा बचा के पैसे जमा करती है कभी बेटी माई के आएगी माई के उसको बेटी को छुपके से थोड़े से पैसे उसके हाथ पर रख देती है मोधी जी ने चार साल पहले नोट बंदी करके सारे पैसे बेड़े गर्प कर दिये थे सारे करे दे नहीं करे दे अब बेटी माई के आती है बेटी माई के आती है माद सौरूपे बड़ी मिश्किल से निकाल के देती है अब माitating उसको हजार रूपे दिया करेगी कहीगी मिरे बेटे ने भिजवाए है हजार रूपे तेरे लिए मैं जितना सोचता हूँ इस योजना के बारे में उतना मुझे यकीन है कि ये एक योजना है जो हमारी महिलाओं को इतनी ताकत देगी इतनी ताकत देगी हजार रुपे बहुत ज़्यादा नहीं होते मेरे जो विरोधी हैं वो कहेंगे पैसा कहां से आएगा पैसा कहां से आएगा मैं कई बार टीवी में देखता हूँ चन्नी साहब के खब्बे पास से ट्रांस्पोर्ट माफिया बैठा होता है सज्जे पास से रिता माफिया बैठा होता है ये दो माफिया खतम कर दिये तो पैसा ही पैसा आजाएगा पैसे की चिंता मत करो पैसा बहुत है सरकार के बाद बहुत पैसा है जब हमने दिल्ली में दिल्ली में महिलाओं की बसों के अंदर टिकेट मुफ्त है हमें देखा देखी कैप्टेन साब ने भी करी थी लेकिन कैप्टेन साब ने सरकारी बसों की करी प्राइवेट की नहीं करी, जब मैंने वो बसें फ्री करी, डेड़ सो करोड का खर्चा आया, उसी टाइम गुजरात के मुख्यमंत्री ने अपने लिए प्राइवेट प्राइवेट इस्तेमाल के लिए एक हवाईजाज खरीदा, 190 करोड रुपे का, उन्होंने अपने लिए प्राइवेट हवाईजाज खरीदा, 190 करोड का, मैंने अपने लिए हवाईजाज ने खरीदा, आज भी मैं जो सब के लिए हवाईजाज होता, उसी से आता हूँ, गाड़ी से इधर आया हूँ, एक-एक मुख्यमंत्री के अस तीन-तीन-चार-चार हवाईजाज आने हैं, मैंने अपने लिए हवाईजान जी खरीदा, 1.500 करोड रुपे में मैंने दिल्ली की सारी महिलाओं की बसें फ्री कर दी, तो आपके लिए, ये हम लागू करेंगे, पैसे की चिंता मत करना, ये सारे कहेंगे, पैसा कहां से आएगा, एक ही बात कहूंगा, बड़ी सोच समझ के मैं वादा करता हूं, लेकिन केजरी वाल जो कहता है, वो करता है, मैं हवा में बात नहीं करता हूं, अब एक जिम्मेदारी आप सब लोगों की, ये वाला चुनाव, पंजाब का भविश्य बदल सकता है, दिल्ली के बारे में आप सब लोग जानते हो, दिल्ली के बारे म स्कूल अच्छे हो गई, अस्पताल अच्छे हो गई, सडकें अच्छी हो गई, महला क्लिनिक बन गई, बसे अच्छी हो गई, पानी अच्छा हो गया, बिजली मुफ्त हो गई, बिजली 24 घंड, इतना काम हो गया दिल्ली के अंदर, पंजाब में भी हो सकता है, पंजाब में चिह ने कहा अभी तक घर में क्या होता था चिनाव के एक दो दिन पहले पता जी सब को बिलाते थे घर में है। सारी हाज जोड़के हाजी सब देखे आएंगे या पती कहते थे पत्नी को कि भाई इसको वोट देनी है पत्नी मान जाती थी बेचारी इस बार घर के अंदर महिलाएं तै करेंगे कि वोट किसको देना है महिलाएं अपनी वोट तो देंगी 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 की नहीं देंगी अपनी वोट तो देंगी देंगी लेकिन हर महिला को जिम्मेदारी लेनी है कि घर के अंदर हर पुरुष को मनाना है उनको मनाना है कि देखो पंजाब जिस भी पार्टी को अपने पती को अपने पिता जी को अपने बेटे को उसको बोलना बच्चे अपने पती को बोलना जी आपकी जो हमर जी पार्टी हो हमें आपकी पार्टी से कोई विरोध नहीं है लेकिन इस बार एक बार एक मौका केजरिवाल को देखे देखो भविश्य बदल जाएगा एक और बहुत जरूरी बात है मैं पिछले कुछ दिन से देख रहा हूँ आज कल पंजाब में एक नकली केजरिवाल घूम रहा है एक नकली केजरिवाल घूम रहा है मैं जो भी पंजाब में आके वादा करके जाता हूँ वो दो दिन बाद वो ही बोल देता है करता नहीं है करता नहीं है क्योंकि नकली है मैं आया पंजाब में मैंने का हम बिजली फ्री करेंगे दो दिन बाद कहता है बिजली फ्री कर दी यहां इतनी महिला है बैटी है जिस जिस की बिजली का बिल जीरो आया हाथ खड़े कर दो किसी का बिजली का बिल जीरो आया अभी उनका लुधियाना में भाशन चल रहा था मैं और भगवन देख रहे थे उसको वहां गहता है कि पंजाब में हमने चारसो चारसो यूनिट बिजली फ्री कर दी मैं पूरे पंजाब के लोगों से जानना चाहता हूँ अगर पूरे पंजाब में एक भी आदमी का जीरो बिजली का बिल आया हो तो मिर को बता दो पूरे देश में बिजली का बिल जीरो एक ही आदमी कर सकता है केजरी वाल और किसी को करना नहीं आता बिजली का बिल जीरो करना किसी को नहीं आता केवल केजरी वाल आपके बिजली के बिल जीरो कर सकता है तो उस नकली केजरी वाल से बचके रहना फिर मैं पंजाब में आया एक दिन मैंने का कि हमारी सरकार बनेगी हम 15,000 महला क्लिनिक बनाएंगे हमने दिल्ली में भी महला क्लिनिक बनाए उस नकली केजरिवाल ने का मैं भी महला क्लिनिक बनाऊंगा मैं आप से पूछना चाहता हूँ बना एक भी महला क्लिनिक कम से कम बीस महला क्लिनिक ही बना देते, एक ही बना देते, चलो दिखाने के लिए बना देते, वही मैंने भी बना दिया, एक भी महला क्लिनिक नहीं बनाया, नकली केजरी वाल को महला क्लिनिक बनाना नहीं आता, महला क्लिनिक तो केजरी वाल असली केजरी वाल ही बना सकता है आज अभी बता रहे हैं वगवन्त जी मेरी अभी चार बज़े मैं यहां से लुध्याना जा रहा हूँ चार बज़े मेरी आटो रिक्षावनों से मीटिंग है यह मेरी मीटिंग दस दिन पहले तैय हो गई थी उनको पता चल गया कि आज आज सवेरे सवेरे आज रिक्षावनों के दफ्तर पहुंच गए बहाँ पे डर अच्छा है अगर यह डर बना रहे तो यह सारे कुछ तो काम करेंगे नहीं डरना जरूरी है तो यह नकली केजरी वाल से बचके रहना यह खूब वादे करेंगे इनके पिछले वालों ने वो खूब वादे करेंखे बोले रोजगार देंगे घरगर नौकरी देंगे स्मार्टफोन देंगे करजा माफी करेंगे बढ़ापा पेंशन कुछ हुआ अब ये आये हैं चुनाव के पहले फर मिर को दुख इस बात का है कम से कम आहाप ने का है बिजली फ्री करेंगे चुनाव के पहले दिखाने के लिए तो कर देते हैं जूट क्यूं मोलते हो दिखाने पूरे मैं इतने लोगों से मिल चुका अभी भी किसी का चार हजार का किसी का छे हजार का किसी का दस हजार का बिजली का बिला रहा है और आप लोगों का मजाक उड़ा रहे हैं और भाशन दे की कि मैंने बिजली के बिल जीरो कर दिये एक भी बिजली का बिल जीरो नहीं हुआ पुरे पंजाब के अंदर ये जूट बोल रहे हैं चुनाव के पहले आके बड़े-बड़े वादे करते हैं इनकी कोई नियत नहीं है कोई मन्शान नहीं है इनको वादे पूरे करने की तो मैं अंत में एक ही चीज कहना चाहता हूं आपने इतने सालों में इस पार्टी को भी खूब मौके दिये इस पार्टी को भी खूब मौके दिये एक मौका आम आदमी पार्टी को देखे देखो एक मौका केजरी वाल को देखे देखो एक मौका जारू को देखे देखो दिल्ली वालों ने एक मौका दिया था हमको हमने इतना काम किया इतना काम किया इतना काम किया दिल्ली वाले बाकी सारी पार्टीयां भूल गए अब दूसरी पार्टियों की कॉंग्रेस की तो वहां जीरो सीट आती है हर बार आप पंजाब के अंदर भी सारी पार्टियां भूल जाओगे एक पार्टी एक बार आम अदमी पार्टी को मौका देखे देखो भारत मता की